नमस्ते आज की रिडिंग जो है मेश राशी वालों के लिए है कि आपका मून साइन मेश राशी वाले तो आपका जो है एप्रिल का महीना कैसे जाने वाला है आपकी पर्सनल लाइफ, लव लाइफ, प्रोफेशनल लाइफ, करियर, जॉब, बिजनिस, व्यापार और कुल मिला के मतलब आपका एप्रिल का महीना कैसे जाएगा ये इस रिडिंग में होगा तो तीन पाइस हैं, तीन भगवान राम की जो है दो इमेज है, एक मुर्ती है, उसमें से आप एक चूस कर लीजी और अगार आपको रिडिंग अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब करें मेश रासी वालों जिन्होंने नीले भगवान का राम जी का पिक्चर चुना है, पाइल वन का तो उनका एप्रिल का महीना कैसा जाता है, तो पहले देखेंगे कि एप्रिल में आपका जीवन कैसा होगा कुल मिला के एप्रिल में कुल मिला के आपका जीवन इस तरह का होगा, फिर आपकी परसनल लाइफ देखते हैं पाइल वान जिन्होंने नीले राम जी की इमेज को चूज किया है उनका पर्सनल लाइफ यह है अब आपकी लव लाइफ देखते हैं यह है लव लाइफ आफ की अब आपकी प्रोफेशनल लाइफ देखते हैं करियर, जॉब, बिजनिस, व्यापार तो यह है जो है कुल मिला के जो है अप्रिल का महीना आपका कैसा जाएगा तो यह काड आया है आप एकदम मज़ा करते हुए दिखाई दे रहे हैं खुब इंजॉय कर रहे हैं लाइफ को यानि आपके पास सब कुछ है सब कुछ अच्छा खासा चल रहा है और आप अपनी लाइफ को खुब मज़े से इंजॉय कर रहे हैं थोड़ी सी मतलब मौज मस्ती दिख रही है कुछ आप लापरवा भी हो सकते हैं तो कोसिस करें कि जो है ज़्यादा लापरवा ना बनें और थोड़ा सा मतलब सोच समझ के डिसीजन थोड़ा सा यानि की परवाह भी करें ज्यादा केर फ्री ना हूँ बाकी आप बहुत इंजॉय कर रहे हैं मज़े से जी रहे हैं और आपकी परसनल लाइफ देखूं तो परसनल लाइफ बहुत अच्छी चल रही है सबसे मतलब आप मज़े से आराम से हैं अपने परिवार में सबसे आपका एकदम मतलब राजा जैसा मज़ा कर रहे हैं तो आपकी परसनल लाइफ अच्छी जा रही है सायद आपकी चल भी रही हो पावर भी हो आपके परिवार में यानि लोगा आपकी सुन भी रहे हों तो अप्रिल के महीने में आपकी personal life काफी अच्छी जाने वाली है आपकी लोग आपकी सुनेंगे और आपके पास पैसा वैसा सब कुछ मतलब अच्छा खासा रहेगा और फिर यह आपकी love life, love life काफी अच्छी जा रही है कुछ love life में आप थोड़े से मासूम हो गए हैं या फिर हो सकता है कोई आपको ऐसा मिले जो जिसका व्यभार रहानी जो पार्टनर है अगर आप married है तो आपकी wife या फिर आपकी प्रेमिका उसका व्यभार कुछ वो बच्चों जैसा हो कुछ मासूम हो और आपका जो है ये अप्रिल का महीना love life की हिसाब से बहुत प्यार से बीतने वाला है तो love life काफी अच्छी है आप दम मासूमियत से भरा प्यार वाला जीवन दिख रहा है अप्रिल के महीने में काफी अच्छा दिख रहा है फूलों से भरा तो चलिए देखते हैं आपका करियर प्रोफेशनल लाइफ कैसी होगी तो प्रोफेशनल लाइफ भी अच्छी है पर हाँ आपको महनत ज़्यादा करनी पड़ेगी काफी महनत करनी पड़ेगी आप जो है कुछ प्रोफेशनल लाइफ में करियर बिजनेच जो है उसमें भी आप काफी मासूम सीधे साधे दिख रहे हैं और काफी महनत करते हुए दिखाई दे रहे हैं महनत ज़्यादा है थोड़ा सा मतलब तो वो दिखाई दे रहा है बाकी करियर और प्रोफेशनल लाइफ भी अच्छाई से अपने जो भी आप बिजनेस जॉब जिसमें हैं बहुत इमानदारी बहुत अच्छाई से खुब मेहनत कर रहे हैं तो अच्छा चल रहा है कुछ चैलेंजेस हो सकते हैं कुछ यानि हो सकता है पर हां कारोबार की हिसाब से भी अच्छा है एप्रिल का महीना तो आप एगदम मजा करते हुए टोटल में जी रहे हैं, مजा करते हुए जी रहे हैं, family life भी आपकी अच्छी जा रही है आपकी चल रही है, family life में, jumes आप राजा की तरह, आपके पास authority power है और love life में भी कुछ मासूमियत दिखाई दे रही है, कुछ फूल दिखाई दे रहे हैं मतलब लव लाइफ भी प्यार भरा जो है आपकी जीवन बीत रहा है और प्रोफेशनल लाइफ में भी आप काफी मानदार और कुछ महनत करते हुए सीधे साधे अच्छे दिख रहे हैं मतलब और कुछ हाँ कुछ आपको प्रोफेशनल लाइफ में कुछ चैलेंजेस हो सकते हैं चुनवतियां हो सकती हैं तो ये रहा अप्रिल का महीना काफी अच्छा है आपका अप्रिल का महीना तो हो क्यो आपको ये रिडिंग अच्छी लगी हो लगी हो तो प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब कीजी थैंक यू तो पहला काड निकालेंगे कुल मिला के आपका एप्रिल का महीना कैसे जाने वाला है पाइल नमबर तु अब आपकी परसनल लाइफ कैसी जाने वाली है एप्रिल के महीने में पाइल नमबर टू जिन्होंने सफेद मुल्ती चुनी है यह है आपकी परसनल लाइफ अब फिर आपकी लव लाइफ कैसे जाने वाली है पाइल नमबर तू अब आपका करियर कैसे जाने वाला है यह है आपका करियर आपका जो है अप्रिल का महीना काफी अच्छा जाने वाला है आपकी चलेगी आप मजे से बैठे हुए हैं आराम कर रहे हैं और कुछ आप कुछ प्यार का भी कुछ दिख रहा है मौसम अगर आप मतलब औरत हैं तो आपकी अपने पती के उपर चल रही है पती हैं तो पतनी के उपर तो अच्छे से और आपकी परिवार में भी आपकी चल रही है और कंफर्टेबल अच्छा खासा महीना दिखाई दे रहा है तो पूरा महीना जो है कुल मिला के अच्छा दिख रहा है आपकी चल रही है और प्यार भी कुछ दिखाई दे रहा है प्यार का मौसम अब आपकी परसनल लाइफ देख लेते हैं परसनल लाइफ में आपके कुछ यानि कुछ गैदरिंग दिखाई दे रही है हो सकता है कोई आयवाय या कुछ function function हो कुछ celebration हो और personal life में आप लोगों से बातचीत करते हुए मिलते जुलते हुए दिखाई दे रहे हैं enjoy करते हुए दिखाई दे रहे हैं जैसे आपकी घर में कुछ खुसी का मौका भी हो सकता है कुछ घर भरा पूरा है आपका तो personal life काफी अच्छी दिखाई दे रही है और यह आपकी love life love life में या तो आप सीधे साधे मासूम है या फिर आपका जिससे आपकी पतनी या फिर आपकी प्रेमिका कुछ सीधी साधी मासूम महनत करते हुए ऐसी कुछ दिखाई दे रही है तो love life जो है कुछ हलका सा struggle कुछ हलकी सी महनत कुछ दिखाई दे रही है पर बाकी कुल मिला के अच्छा सांत प्रेम भरा मासूमियत भरा कुछ दिखाई दे रहा है तो लव लाइफ अच्छी दिखाई दे रही है थोड़े बहुत कुछ प्राब्लम्स हो सकते हैं हलके फुल के बाकी कुछ मेहनत कुछ आपको स्ट्रगल क करना पर सकता है वाकि अच्छा दिखाई दे रहा है मुझे तो काफी मतलब अच्छा दिखाई दे रहा है यानि मासूमियत से भरा प्यार से भरा और करियर करियर जॉब बिजनेस व्यापार जो भी है आपका वो काफी अच्छा है आपका करियर जॉब बिजनेस जो है पैसा आता हुआ दिख रहा है फलता फुलता हुआ दिख रहा है और आप जो है मजे से हैं मतलब थोड़ा रिलैक्स हैं इतने जादा दोड़ भाग नहीं हैं काफी कुछ अच्छे हो रहा है आपके बिजनिस या व्यापार या जॉब में तो ये महीना जॉब व्यापार करियर के लिए काफी अच्छा है तो कुल मिला के जो है आपका महीना एप्रिल का महीना जिन्हों vertically में सरासी वालों ने चुना है उनका ये महीना कुल मिला के काफी अच्छा जा रहा है आप आराम करते हुए देख रहे हैं परसनल लाइफ भी बहुत अच्छी जा रही है लव लाइफ भी मासूमियत प्यार से भरी है थोड़ा बहुत मेहनत कुछ हो सकता है हलका फुलका और आपका करियर जॉब बिजनेस फलता फुलता दिखाई दे रहा है पैसा आता हुआ दिख रहा है मतलब अच्छे से सब चल रहा है आप थोड़ा रिलाक्स हैं मतलब इतनी दोड़ भाग इतनी उतल उतल बहुत जादा ऐसी नहीं है तो ठीक ठाक चल रहा है अच्छा खासा है तो कुल मिला के आपका ये अप्रिल का महीना काफी अच्छा है तो अगर आपको ये रिडिंग अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब करें मेश रासी जिन्हों ने भरवान राम की पीली माला जो पहनी है वो चूज की है पाइल नंबर थ्री आपका अप्रिल का महीना कैसा जाएगा तो चलिए कार्स निकालते हैं पहले आपका पूरा यानि की अप्रिल का महीना कुल मिला के कैसा जाएगा उसके लिए कार्ड निकालते हैं फिर आपकी जो है परसनल लाइफ कैसी जाएगी उसके लिए कार्ड निकालते हैं एपरिल के महीने में जिन्होंने पीली माला वाले राम जी को चुना है तो ये परसनल लाइफ लव लाइफ ये आपकी लव लाइफ है और आपकी प्रोफेशनल लाइफ तो ये आपकी प्रोफेशनल लाइफ तो ये जो आपका है ये आपका कुल मिला के मतलब अप्रिल का महीना कैसा जाएगा जिन्होंने पीली माला राम जी को पहने वे चुनी हैं तो काफी चुनावतियों भरा रहेगा अप्रिल का महीना काफी सारे थोड़ी परिशानिया और आपस्टेकल्स आ सकते हैं लेकिन आप जो है मजबूती से खड़े रहेंगे डटे रहेंगे सारी चुनावतियों का सारी बातों का सामना करेंगे तो कुल मिला के ऐसा महीना जाने वाला है और आपकी personal life देखे तो personal life में आप जो है balance कर रहे हैं मतलब जैसे balance करना मतलब जैसे घर का काम है business है आपका आपका व्यापार है job है तो आप घर में भी आप मतलब सबको बराबर समय दे सकें घर में भी सबके साथ प्यार से रह सकें और office में भी आप अच्छे से काम कर सकें आफिस की चीज़े आप घर पे ना लाएं, घर की बाते आप आफिस पे ना ले जाएं मतलब घर के लोगों का भी आप ध्यान दे, अपने बीबी बच्चों का भी ध्यान दे और आफिस के काम को भी आप बराबर से करें दोनों में मतलब यह नहीं कि गचड मचड करें दोनों को आप बैलेंस करके चलें तो ऐसे ही कुछ और भी चीजें हो सकती है आपके जीवर में कुछ और समस्याएं हो सकती है कुछ और बाते हो सकती है बहुत सारी बाते हो सकती है जिन में आप तालमेल बना के रखे किसी एक बात में ना फसें किसी एक बात में ना फसें सब को बराबर समय दें सब को बराबर महत्वदी ये आपकी personal life है और आपकी love life love life तो अच्छी खासी है आपकी कोई problem नहीं है आप जैसे कि आपका rock जो है आपके partner के ऊपर चलता है अगर आप सिंगल हैं तो आपके partner के ऊपर आपका चल रहा है married है तो आपकी बीबी के ऊपर आपका जो है सासन चल रहा है control आप जैसे करके रखे हैं तो आप yükbakा की चल रही है पर हां बहुत जादा मतलब रूढ़ी वादी ना बने, बहुत जाधा अपने अंदर ईगो ना लाएं और बहुत जाधा यानि कि पुराने विचारों के ना बने थोड़ा सा नई सोच भी मतलब लाएं अपने अंदर और थोड़ी सी नए जमाने की साब से चलें थोड़ा सा अपने पार्टनर या अपनी पतनी को थोड़ा सा छूट दे बाकी अच्छा है आप थोड़ा सा इगो कम करें और थोड़ा सा मौ यानि कि उनको भी छूट दे जो आपके पार्टनर है उनको भी मतलब थोड़ा सा थोड़ा सा अगर गुस्सा भी आ रहा है तो थो बहुत अच्छा जाने वाला है, वक्त का पहिया घूम रहा है, आपकी किस्मत आपका साथ देगी, हाँ, आपकी किस्मत आपकी साथ देगी, तो हो सकता है, व्यापार में आप कुछ आगे बढ़े इस महीने, जॉब में कुछ आपकी पदोनती हो, प्रमोशन हो, या फिर जिन्होंने पीले राम जो फूल माला पहने हैं, आपका जो है अपरिल का महीना अच्छा जाने वाला है, चुनावतियों भरा है, परसनल लाइफ में आपको बैलेंस करने की जरूरत है, लव लाइफ में भी आपको थोड़ा सा मॉडन सोच, थोड़ा सा अपने पार्टनर क छूड़ दें, थोड़ा सा अगर गुसा भी आ रहा है तो थोड़ा सा कम करें, मतलब थोड़ा सा कुछ क्या बोलू, मतलब जैसे कि पुराने जमाने के लोग होते हैं, अना कि वो बहुत दबा के रखते हैं, ऐसे नहीं, ऐसे करो, ऐसे नहीं, ऐसे करो, तो ऐसा व्यवहार ना करें बतलब थोड़ा सा चूड़ दें और आपका जो बिजनेस है व्यापार है वो तो उसके हिसाब से तो यह महीना बहुत अच्छा है तो कुल मिला के महीना काफी अच्छा है आपका अगर आपको यह रिडिंग अच्छी लगी तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब कर झाले, तक्य।